ये चलता कैसे है, आखिरकार ये ब्लास्ट कैसे करता है और मैंने इसे बैलेंस कैसे कर लिया, तो सभी को बताते हैं एंड शुरू से शुरू करें। तो हमारे लिए सबसे पहला चैलेंज था अपने tank को मूव कराना, और उसके लिए हमारे पास तीन ऑप्शन थे, बाइक, साइकिल या मैकेनिकली फिजिकली काम करना। टाइम हो चुका है, चलो मैं बताता हूँ। तो हमने डिसाइड करा कि बाइक सही ऑप्शन नहीं है, ना ही हाथों में लेके चला जा सके, cycle is the best option. तो हमने साइकिल पे काम करना शुरू किया। हमने ये तो डिसाइड कर लिया कि हमारी जो tank होगी वो साइकिल पर चलेगी, लेकिन सबसे चैलेंजिंग पार्ट था कि साइकिल पे सभी चीज़ को बैलेंस करना। तो यहाँ पर हमने साइंस की थोड़ी सी हेल्प ली और इस साइकिल का प्रॉपर सेंटर ऑफ मास निकाला, और सेंटर ऑफ मास निकलने के बाद हमें प्रॉपर हमने सभी मास को सही तरीके से ऐड करा और हमने सही तरीके से बैलेंस भी कर लिया। तो साइंस ने हमारा काम बहुत ही आसान कर दिया था और गौरव ने भी हमारा काम बहुत आसान कर दिया था। मैं बताऊंगा हर मेंबर्स के बारे में। बैलेंस करने के बाद जो दूसरा चैलेंज था वो था एक प्रॉपर फ्रेमवर्क की, मतलब कि हमें एक ऐसा फ्रेम चाहिए था जो हमारे tank के वेट को सहन कर सके और हम लोग जो ब्लास्ट करने वाले हैं tank में उसका भी जो वाइब्रेशन होगा और उसके एक्स्ट्रा जर्क होंगे उसको भी वो झेल सके। तो मैंने एक डिज़ाइन तैयार करा और उस डिज़ाइन में मैंने हर चीज़ को नोटिस करा कि हमारा कैसा फ्रेमवर्क होना चाहिए, कैसे हमारी बॉडी होगी, कैसा हमारा डिज़ाइन होगा। तो इस डिज़ाइन ने काफ़ी हमारी हेल्प की हमारे tank को आगे बनाने के लिए। तो हमने डिज़ाइन के अनुसार अपने फ्रेमवर्क को तैयार किया और जब हमारा फ्रेमवर्क कंप्लीट हो गया तो हमने उसके ऊपर एक पीवीसी पाइप को माउंट करा जो कि हमारा कैनन की तरह काम करेगा, और इसे हमने बहुत स्ट्रांगली ज्वाइन किया ताकि ये हमारे ब्लास्ट को सहन कर सके। और मैंने आपसे शुरू में बात किया था कि हमारे मेंबर्स कौन-कौन हैं। तो मेंबर्स में हमारा गौरव, पंकज, सानिया, स्वाति, सुम्बुल और मानसी है। और इसमें जो गौरव पंकज का बहुत ज़्यादा क्रिटिकल रोल है। डे फोर यानी कि हमारा जजमेंट डे आज हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट दिन था, क्योंकि हमने जो अभी तक मेहनत की अपने डिज़ाइंस के ऊपर, हमारे फ्रेम के ऊपर, उसे हमें अपने साइकिल के ऊपर रख कर चेक करना था। और सच बोलूँ तो साइंस ने अपना काम बखूबी किया एंड सब कुछ बिल्कुल ही बेहतर तरीके से हो रहा था। और हमने ट्रायल में देखा कि हमारा जो सिस्टम है सब कुछ सही से काम कर रहा है। और जैसे हमें ये लगा कि अब हमारी बॉडी अच्छे से काम कर सकती है तो हमने बाकी के काम को बहुत ही तेज़ी से बढ़ा दिया, क्योंकि अब हमारे पास समय कम था। सारे ट्रायल्स करने के बाद मुझे एक कॉन्फिडेंस तो आया कि हमारा tank चल सकता है एंड इवन वो ब्लास्ट को के पावर को भी वो झेल सकता है। अब हमारे पास टाइम कम था तो हमने काम को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया सभी के बीच में। कुछ को मैंने इसके बॉडी को बनाने में लगा दिया तो कुछ को मैंने इसके आर्मर और व्हील्स के ऊपर लगा दिया, क्योंकि हमारे पास समय कम था।
एंड यहाँ पर जो आप इतने सारे कार्टन्स देख रहे हैं, ये शुभम सर ने हेल्प करा। एंड जो आपने वो पाइप देखा था, वो बी एस सर ने हेल्प करा। एंड मुझे लगा कि यार ये काम कंप्लीट नहीं हो जा पाएगा टाइम पर, तो मैंने और भी बच्चों को इसमें इंगेज कर दिया। एंड यस, मैंने एक बंदूक बनाया था, मतलब एक टैंक का राइफ़ल, तो उसको भी मैंने पेंट करवाया। मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये वो गन था जिसे मैंने बनाया है और इसके ऊपर मैंने एक्रेलिक पेंट करवा दिया। इसे बनाते बनाते मुझे शाम के छः बज गए और अगले दिन मैं सवेरे सात बजे आया और इसको फाइनल टच दिया। अब देखो इसे मूव कैसे करना है, इसमें से कैनन से ब्लास्ट कैसे करना है, इसे चलाना कैसे, सब मैंने प्लान करके बैठा था और इसे चलाने की भी जिम्मेदारी मेरी थी। जितना मैंने इससे एक्सपेक्टेशन किया था, सच बोलूँ तो एक्सपेक्टेशन से भी ज़्यादा इसने रिजल्ट ला कर दिया। Thank you science.
ओ देश मेरे, तेरी शान पे सदके, कोई धन है क्या तेरी धूल से बढ़ के, तेरी धूप से रोशन, तेरी हवा।